नमस्कार दोस्तों, Majha Technical चैनल में आप लोगों का स्वागत है। अगर आप यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे गूगल जोन नाम का यूट्यूब चैनल अगर आप सर्च करेंगे तो आज के डेट में वो चैनल जो है आपको यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे सर्च लिस्ट में दिखाई नहीं देगा। यानी कि साफ साफ कहे तो उस चैनल को यूट्यूब ने डिलीट कर दिया है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर यूट्यूब को इस चैनल को डिलीट करने की ज़रूरत क्यों पड़ी और क्या ये चैनल जो है फिर से रिकवर होकर आने वाला है या फिर नहीं आने वाला है, वो आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन कुछ दिन पहले ही ये चैनल जो है काफ़ी हाईलाइट हुआ था और चूंकि इस चैनल पे गौरव जो खुद थे वो एक वीडियो बनाकर अपलोड किए थे जिसमें ये दिखाए थे कि उनका जो पालतू कुत्ता था जिनका नाम वो dollar रखे हुए थे, उनको हाइड्रोजन गुब्बारा में जो है बांधकर हवा में उड़ाने का वो प्रयास कर रहे थे और उसी को लेकर जो है उनके ऊपर एफआईआर दर्ज किया गया और बाद में दिल्ली पुलिस के द्वारा जो है उन्हें अरेस्ट कर लिया गया। अब कुछ दर्शक ऐसे हैं जो ये सोच रहे हैं कि हो सकता है उसी विवाद होने के कारण जो है यूट्यूब जो है उनके चैनल को डिलीट कर दिया होगा। लेकिन सबसे पहले हम आपको बता दें कि ये कोई नया नाम नहीं है यहाँ पे गौरव जोन, जिनको विवाद में आने के बाद जो है अरेस्ट किया गया। काफ़ी सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जो अपने चैनल पे विवादित बयान दिए या फिर विवादित वीडियो बनाकर अपलोड किए, उनको जो है अरेस्ट किया गया और अरेस्ट होकर जब वापस आए तो फिर से जो है कंटिन्यू अपना चैनल चलाना जो है शुरू किए। तो इसको लेकर यूट्यूब की तरफ से कोई भी एक्शन नहीं लिया जाता है। अगर आपके मन में भी ये शंका होगा तो यूट्यूब की तरफ से इस बात पे कोई भी एक्शन नहीं आ-, नहीं लिया गया है। तो आखिर यूट्यूब को डिलीट करने की ज़रूरत क्यों पड़ी वो हम आपको बताते हैं। तो कुछ दिन पहले ही यानी कि कल लगभग आप पकड़ सकते हैं कि इनके चैनल को हैकर्स ने जो है हैक कर लिया। हमेशा ध्यान रखिए, हैकर उसी चैनल को हैक करता है जहां पे सब्सक्राइबर की संख्या जो है ज़्यादा है। अब उसी को लेकर हैकर्स ने इनके चैनल को हैक किया और आजकल आप जानते हैं कि हैकर्स एक सबसे ज़्यादा काम किसी भी यूट्यूब चैनल को हैक करने के बाद क्या कर रहे हैं कि वहाँ पे जो बिटकॉइन होता है, बिटकॉइन पर जो है लाइव स्ट्रीमिंग चला रहे हैं। और आप जानते हैं कि सबसे ज़्यादा अर्निंग आज के डेट में जो है बिटकॉइन को लेकर जो है हो रहा है। हैकर्स इसी का जो है फ़ायदा उठाते हैं, किसी भी क्रिएटर्स का चैनल जो है हैक करते हैं और वहाँ पे लाइव स्ट्रीमिंग करके जो है बिटकॉइन का इस्तेमाल करते हैं और वहाँ से अच्छा खासा रकम कमा लेते हैं। लेकिन आज के डेट में यूट्यूब बड़ा ही सख्त हो गया है। अगर आप अपने चैनल पे बिटकॉइन को लेकर अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं तो उसको लेकर जो है डायरेक्ट आज के डेट में यूट्यूब जो है आपके चैनल को डिलीट कर दे रहा है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि यूट्यूब जो है बिटकॉइन पर कितना सख्त हो गया है। और अगर आप इस तरीके से हैकर्स की बात छोड़ दीजिए, एक क्रिएटर्स खुद भी गलती करता है तो डायरेक्ट यूट्यूब की तरफ से डिलीट कर दिया जा रहा है। और यही कारण है कि गौरव जोन का नाम का जो यूट्यूब चैनल था, इनके चैनल को किसी ने हैक किया और हैक करने के बाद वहाँ पे लाइव स्ट्रीमिंग के रूप में जो है बिटकॉइन का वहाँ पे इस्तेमाल कर रहे थे और इसी को लेकर यूट्यूब की तरफ से एक्शन किया गया और इनके चैनल को जो है डिलीट कर दिया गया है। तो सबसे प्राइमरी काफ़ी सारे व्यूवर्स ये समझ नहीं पा रहे कि आखिर इनके चैनल में डिलीट होने का कारण क्या है। काफ़ी लोग सोच रहे हैं कि पिछले जो ये वीडियो बनाए हुए थे उसी को लेकर जो है यूट्यूब की तरफ से ऐसा एक्शन लिया गया होगा, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। चूँकि इनके चैनल को हैकर्स ने हैक किया और बिटकॉइन को लेकर लाइव स्ट्रीमिंग किया, इसीलिए यूट्यूब को जो है डिलीट करना पड़ा। अब दूसरी बात है कि क्या ये चैनल जो है रिकवर होकर आने वाला है या फिर नहीं आने वाला है, तो ये भी आप समझिए। अगर पिछले कुछ दिन पहले की बात करें तो सोनी टीवी चैनल का नाम आप सुने होंगे, उसके भी यूट्यूब चैनल को जो है डिलीट कर दिया गया था और उसमें भी यही मैटर था, बिटकॉइन का ही नाम शामिल था और इसी को लेकर जो है सोनी के टीवी चैनल को जो है डिलीट किया गया था। हालांकि उस चैनल को फिर से जो है सेम डे ही यानी कि नेक्स्ट डे जो है रिकवर करके देख दिया गया। तो जितने भी बड़े बड़े यूट्यूब चैनल होता है जो डिलीट कर दिया जाता है, अधिकांशतः उसमें चांस होता है कि वो यूट्यूब चैनल जो है रिकवर होकर आ जाता है। तो आज उनके चैनल को जो है यूट्यूब ने डिलीट किया है। तो मोस्टली आप यहाँ पे देखिए दो दिन के अंदर गौरव जोन जो यूट्यूब चैनल है वो बिल्कुल रिकवर होकर यहाँ पे आ जाएगा और फिर से वो कंटिन्यू अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करना शुरू कर देंगे।